लेकिन आज जिस तरी से मैं आपको बताने जारहूं यह बिलकुली हलक तरीका है आप इसे बहुत ईजीली बना सकते है आईए इसमें बहुत ही कम चीज़े यूज होती है मैं बता देती हूँ यहाँ पे लिए मैंने थंडा मिल्क यह मैंने बॉइल करके फ्रीज में रखकर थंडा की हूँ यह थंडा मिल्क है यह पॉडर शुगर है और यह है इंस्टंट रबडी इंस्टंट रबडी की रेसेपी मैंने पहले ही अपलोड कर चुकी हूँ अगर आपने नहीं देखे तो आप इसकी लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते और इसे बना कर रख सकते इसे हम एक से दो महिने के लिए फ्रीज में स्टोर करके रख सकते अगर आप यह बना लोग तो आपके बहुत सारे डेजर्ट क्विक बनना स्टार्ट हो जाएंगे बहुत इजी लिए आप इसके मदद से डेजर्ट तयाद कर सकते हो यह लिए मैंने कुछ चीजे गार्निशिंग के लिए यह है काजू यह बादाम यह है पिस्ते और केसर आईए अब हम इसे बनाते हैं यह देखिए अब हम मिल शेक पनाना शुरू करते हैं यह है रबडी यह रबडी हम सभी ग्लास में एक एक चमच एड़ करते हैं यह देखिए हमने सभी ग्लास में रबडी एड़ करते हैं अब हम सभी ग्लास में मिल्क एड़ करते हैं यह बहुत ही थंड़ा और चिल्ड मिल्क है अब सभी ग्ल सबी ग्लास में रबडी और मिल्क अच्छे से मिला लिए है अब हम हमझे में शुगर एड़ करते है शुगर आप अपने टेस्ट के हिसाप से ढालिए यहाँ पर मैं एक टी स्पून एड़ कर रही हूं शुगर एड़ करने बाद हम इस अच्छ से मिक्स कर लेंगे यह देखिए हमने सभी ग्लास में शुगर मिक्स कर चुके अब हम इन सभी छे ग्लास में छे फ्लेवर के क्रश एड़ करेंगे क्रश जो होते हैं वो मार्किट में बहुत ईजी ली मिल जाते है ने बहुत सारे देजर्ट में या फिर केक को डेचोरेशन करने में, बहुत मदद करता है एक क्रश और बहुत कम धामों में मिल जाते इस तरह से मैं अभी ले रहे हूं रसमलाई फ्लेवर की क्रश की बॉटल रसमलाई के मैं 3 टेबल इस्पून एक ग्लास में आड़ करूँगी और इसे अच्छे से यह रसमलाई फ्लेवर है यह देख सकते हैं किस तरह से होता है इसमें बहुत ही अच्छे से ड्राइ फ्लेवर होता है और यह बहुत ही अच्छा होता है खाने में बहुत ही फ्लेवर होता है यह देख सकते हैं कितना ठीक होता है इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेते है यह देखी हमने क्रश अच्छे से अड़ कर चुके लेकिन इसमें हमें र ब्राय फूट्स होते हैं इस क्रश में केसर होता है यह बहुत यह टेस्ट होता है यह देखिए यह लिए मैंने स्टॉबेरी क्रश यह अभी इस से में दूसरे मिल्क वाले ग्लास में एड़ करती हूँ यह भी मैं तीन टेबल स्पून एड़ करूंगी यह देख सकते हैं यह कैसे हूता है अगर आपके पास इस सर ना हो ग्रश और आपको मिल्च बनाना वह ता आप रबडी के साथ भी बना सकते है और इसमें फ्रूट अड़ कर सकते हैं जो भी इसनल फ्रूट होंगे आप गोड़ कर100 कर सकते है यह देख देक आप स्टॉबेरी फ्लेवर का कितना अच्छा क्लर आया है इसमें स्टॉबेरी के फ्रूट के हलके हलके से पीसे सोते है ये बहुत ही अच्छा लगता है खाने में आईए अब हम इसमें दूसरा क्रश एड़ करते है ये है ब्लैक करंट अभी हम ब्लैक करंट का फ्लेवर एड़ करते हैं यह देख सकते हो आप यह ब्लैक करंट का है यह बहुत थी अच्छा होता है खाने में इसके भी मैं तीन टेबल इस्पून भरके आड़ करूगी यह सबी क्रश मार्केट में बहुत थी इजीली मिल जाते हैं यह बहुत थी फ्लेवर फुल होते है आप इससे एक बार ले लोगे न तो आपके बहुत सरे डेजर्ट पनाने में आपको इजी हो जाएंगा यह देखिए अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ पाइनेपल क्रश यह भी मैं तीन टेबल इस्पून डालूंगी यह देख सकते हो आप पाइनेपल क्रश भी कितना थीक होता है इससे भी मच्चे से मिक्स कर लेगे आप चाहे तो और भी डाल सकते है देखिए अब मैं यहाँ पर ले रही हूँ बटर स्कॉच बटर स्कॉच ट्लेवर होता है यह भी कहाने में बहुट की टेस्टी होता है बटर स्कॉच मेरे बच्चों का सबसे ट्लेवर होता है अब य impress फिर कि आई से खाव लेते हैं उन्हें बिना किसी मिल्क वगरे के खाना बहुत अच्छा रखता है वो इसे बिना मिल्क वगरे के अच्छे से खा लेते है यह बहुत ही टेस्टी होता है यह भी मैंने तीन देवल स्पून एड़ कियूं अब आम इसमें लास्ट में लास्ट वाल ग्लास में डालेंगे रौबजा यह मैंने रौबजा का माप्रो का लियूं यह भी बहुत ठीक होता है आप इसकी जगह चाहे तो रौबजा का सीरब भी ले सकते हैं हम लोग यह वाला पसंद करते हैं इसलिए मैं यह वाला डाल रही हूँ इससे भी मैं तीन से चाहटे फल स्पून एड़ करूंगी यह देखिए हमारे सभी फलेवर के मिल्कशेक तयार हो चुके अब हम इसे गानिश करके आपको दिखाते हैं यह देखिए हमने सभी जूस को मिल्कशेक को अच्छे से गानिश कर चुके हैं और यह बहुत ही फलेवर फूल है आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राइ कीजिए मुझे कमेंट कीजिए अगर आपको यह रेसिपी अच्छी लगती तो प्लीज लाइक कीजिए आप मे दूआ में जरूर याद रखिए और बहुत जल मिलूंगे आप से इसी तरह से न्यू न्यू रेसिपी के साथ अल्ला हाफीज